हाय दोस्तों, you are welcome in our channel Plan90plus। दोस्तों इस वीडियो में आपको class 10th chapter 3 biology का जो एक चैप्टर है how do organism reproduce, इसका सभी Importantquestion बताऊंगा जो TERM 2 में आएगा विथ प्रूफ। तो दोस्तों अगर आप मेरे मतलब कि पुराने व्यूअर हो तो आपको पता होगा कि प्रूफ क्या है। वैसे सभी के लिए मैं जो नहीं जानते उन्हें बता दूं कि प्रूफ ये है कि मैंने बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखा है, तो उसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो रिपीट हो जाते थे, इस साल नहीं हुए तो अगले साल हो जाते थे। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं और आप अपने टीचर से भी सुनते होंगे कि इस चैप्टर का ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस तरह के भी क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं। तो ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, अगर आप इन सभी को याद कर लेते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा आपको इस चैप्टर से। तो आइए चलते हैं कि ये कौन-कौन से क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन फर्स्ट है, why is variation beneficial to the species but not necessary for the individual। तो दोस्तों आंसर आपको गिवन है, मैं आपके लिए आंसर भी ले आया हूँ कि आपको कहीं खोजना ना पड़े, तो आप वीडियो को पुश करके आंसर राइट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आंसर नहीं बोलूँगा। अगर आंसर बोलने लगूंगा तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, तो आपको प्रॉब्लम होगी और मैं नहीं चाहता आपको प्रॉब्लम हो, तो इसीलिए आप, मैं केवल क्वेश्चन बोलूँगा, आप आंसर को वीडियो, वीडियो को पुश करके आंसर राइट कर लीजिएगा। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 2 है, what is the advantage of reproduction through spore in the case of Rhizopus. तो इसका भी आंसर आपको गिवन है, इसे राइट कर लीजिएगा। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 3 है, why is it said that sexual reproduction promote diversity of character in the offspring. तो इसका भी आंसर आपको गिवन, आप इसे राइट कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है वीडियो को लेकर या कोई भी किसी भी प्रकार का आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट में बताइएगा, मैं उसे ठीक करने की कोशिश करूँगा। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 4 है, why are variation possible in pregnancy of sexual reproductive individual. तो आप इसको भी राइट कर लीजिएगा। और दोस्तों आप एक नोट बना लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए हर चैप्टर का Importantquestion का वीडियो अपलोड करूंगा, तो आपको एक किसी नोट में लिखेंगे तो रिवाइज करने में आसानी होगी। और ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 5 है, what happen if the mature ovum is not fertilize in a female, name the process. तो इसका भी आंसर आपको गिवन है, आप इसे राइट कर लीजिए। तो दोस्तों एक चीज़ और आपको बता दें कि TERM 2 एग्जाम में केवल 2, 3 और 4 मार्क के क्वेश्चन आएंगे, 1 मार्क के क्वेश्चन नहीं आएंगे। तो इसीलिए इसमें आपको 1 वर्ड क्वेश्चन नहीं मिलने वाले हैं, केवल शॉर्ट क्वेश्चन और मीडियम के जो मीडियम के जो क्वेश्चन आपको देखते होंगे कि थोड़ा मीडियम में आंसर होता है, उस तरह के क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन, तो इस, इस तरह के क्वेश्चन आपको मिलेंगे, यानी शॉर्ट और एक वेरी शॉर्ट और एक शॉर्ट और एक लॉन्ग क्वेश्चन। तो इस तरह के क्वेश्चन मैं केवल आपके लिए लाया हूँ, 1 वर्ड के क्वेश्चन नहीं आएंगे term two, TERM 2 एग्जाम में। तो केवल इसमें 2, 3 और 4 मार्क के क्वेश्चन आएंगे। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 6 है, what are the basic feature of asexual reproduction. तो इसके भी 4 पॉइंट गिवन, आप इसे राइट कर लीजिएगा और अच्छे से दोस्तों याद कर लीजिए। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 7 है, what are the changes seen in the girl at the time of puberty, puberty.
तो इसका भी आंसर गिवन, आप इसे राइट कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको आंसर में कोई भी प्रॉब्लम होगी अगर या कुछ नहीं समझ में आ रहा, आ रहा होगा तो वो भी आप बताइएगा कमेंट में, उसे मैं आपको समझा दूंगा। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरह। तो क्वेश्चन नंबर 8 है what are the role of seminal vesicle and the prostate gland. तो इसे भी आप राइट कर लीजिएगा वीडियो को पोस्ट करके। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ, 9 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 9 है व्हाई डज मेंस्ट्रुएशन अकर। तो इसका भी आंसर आपको गिवन, आप इसे राइट कर लीजिएगा वीडियो को पोस्ट करके। दोस्तों अगर किसी भी प्रकार का आपको प्रॉब्लम होगा तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं, मैं जितने भी मेरे व्यूअर हैं मैं नहीं चाहता किसी को भी किसी प्रकार का प्रॉब्लम हो। तो इसीलिए अगर आप कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट में, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है what is the function of Cowper gland and prostate gland. तो इसका भी आंसर आपको गिवन है। और दोस्तों आप देख रहे होंगे सभी उतने बड़े बड़े आंसर नहीं हैं, कुछ केवल बड़े हैं, लॉन्ग शॉर्ट इसमें सब मिक्स हैं। मैं सेपरेट नहीं कर पाया क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पाया, मुझे आपके लिए हर चैप्टर का वीडियो लाना इसलिए टाइम नहीं मिल पाया। तो आप सभी को याद कर लीजिए, आपको ये चैप्टर आपका तैयार हो जाएगा। तो आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 है name the surgical method of birth control in human males and female respectively. ये आंसर बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। वैसे सभी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट हैं इसे ये भी, लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देखेंगे इस चैप्टर में इसका एक अलग ही टॉपिक है, तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है उस टॉपिक का, तो इसलिए आप इसे अच्छे से याद कर लीजिएगा। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 12 है mention the event taking place when the ovum is fertilize in fallopian tube till it is implanted in the uterus of human female. तो इसका भी आंसर आप राइट कर लीजिएगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 है what are the different method of construction, construction. तो इसका भी आंसर आपको गिवन, आप इसे राइट कर लीजिएगा। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन नंबर 14 है, क्या है blueprint of body design are store in the DNA why. तो इसे भी आप राइट कर लीजिएगा। और दोस्तों एक चीज़ और बता दें कि आपके लिए मैं हर चैप्टर का TERM 2 में जितने भी चैप्टर आएंगे सभी का important question का वीडियो आपके लिए लाऊंगा, जिससे आप TERM 2 के लिए एकदम फुली तैयार हो जाएं और TERM 2 में फोड़ के आएँ। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आपको सभी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल, मिलता रहे और आप TERM 2 के लिए तैयार हो जाएँ। तो आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है what is the need of population control. तो इसका भी आंसर आपको गिवन है, इसे आप राइट कर लीजिएगा वीडियो को पुश करके। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन है थोड़ा, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ेंगे तो मुझे नहीं लगता आप किसी का आंसर ना दे पाएँ। आप, आप अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो सभी का आंसर आसानी से दे सकते हैं, मुझे पता है। तो क्वेश्चन नंबर 16 है what are the advantage of vegetative propagation. तो इसका भी आंसर आपको गिवन है, आप इसे राइट कर लीजिएगा।
क्वेश्चन नंबर 17 है व्हाट इज पार्टुरेशन, तो इसका भी आंसर आपको गिवन, आप इसे राइट कर लीजिए। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप ज़रूर बताइएगा, मैं नहीं चाहता कि आपको कोई प्रॉब्लम हो। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है list various reproductive part of flower, तो इसका भी आंसर गिवन है, आप इसे राइट कर लीजिएगा। तो दोस्तों आप कौन से, अब आप किस चैप्टर का Importantquestion का वीडियो चाहते हैं वो भी कमेंट में बताइएगा, मैं पहले आपके लिए उसी चैप्टर का वीडियो अपलोड करूंगा। तो आप कमेंट में ये भी बता दीजिएगा कि आपको किस चैप्टर का वीडियो चाहिए। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है name the organism cause syphilis, mention two symptoms. तो ये भी Importantquestion है, इसे भी याद कर लिए अच्छे से। तो दोस्तों इसमें आपको ऑप्शन सिम्टम्स में सी मिल जाएगा, वो गलती से यहाँ पर लिखा गया है, तो आप वो कुछ नहीं है, केवल दो ही पॉइंट है सिम्टम्स में, ए और बी। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो इतने ही क्वेश्चन थे, केवल 20 क्वेश्चन। तो क्वेश्चन 20 है mention function of testis in human, तो इसका भी आंसर गिवन, आप इसे राइट कर लीजिए, कर लीजिएगा। और ये सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे से सभी को याद कर लीजिए। और आप TERM2 में मुझे पता है एकदम फोड़ के आएंगे। और दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको बहुत बहुत फ़ायदा होने वाला है TERM2 के लिए। तो थैंक्स दोस्तों for watching my video and please support, क्योंकि आ-, इस समय मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ही ज़रूरत है। सपोर्ट करें और अपने दोस्तों को भी बताएं इस चैनल के बारे में और इस, इस तरह के वीडियो के बारे में कि Importantquestion का। तो थैंक्स दोस्तों फॉर वाचिंग माय वीडियो।